सब्सक्राइब कीजिए Royal Teacher को एजुकेशन संबंधी न्यूज़ तुरंत पाने के लिए।
जिला परिषद एवं पंचायत समिति सदस्य चुनाव 2021 मॉक पोल की प्रक्रिया पूर्ण करना। जी हाँ साथियों, जिला परिषद एवं पंचायत समिति चुनाव 2021 के इस महाकुंभ में आप सभी का स्वागत और अभिनंदन। आज के इस वीडियो में दोस्तों हम जानेंगे मॉक पोल की प्रक्रिया। मॉक पोल के शब्द से आप सभी परिभाषित है कि क्या होता है और उसके अंदर हमें क्या प्रक्रिया पूर्ण करनी है। दोस्तों बिना आपका वक्त जाया किए ले चलते हैं आपको मॉक पोल की प्रक्रिया की और कि मॉक पोल में आपको क्या क्या करना होता है कि पीठासीन अधिकारी द्वारा बनावटी मतदान यानी मॉक पोल किया जाएगा, जो मतदान प्रारंभ होने के एक घंटे पूर्व किया जाएगा। यदि उस समय कोई भी मतदान अभिकर्ता उपस्थित नहीं है यानी एजेंट उपस्थित नहीं है या केवल एक ही मतदान अभिकर्ता उपस्थित है तो पीठासीन पीठासीन अधिकारी 15 मिनट तक अन्य मतदान अभिकर्ता का इंतजार करेगा। पीठासीन अधिकारी बनावटी मतदान की कार्रवाई करने के उपरांत एक निर्धारित प्रपत्र में प्रमाण पत्र भी देगा, जिस पर उपस्थित मतदान अभिकर्ताओं के हस्ताक्षर किए जाएंगे। मतदान के दौरान मशीन खराबी के कारण यदि पूरा सेट बदला जाता है तो उसमें भी बनावटी मतदान की प्रक्रिया पूर्ण की जाएगी। अर्थात कहने का अर्थ यह है कि मतदान के दौरान यदि मशीन खराब हो जाए तो पूरा सेट बदला जाए तो उसमें भी मॉक पोल की प्रक्रिया पूर्ण की जाएगी। तो मॉक पोल की जो प्रक्रिया है उसको पूर्ण करने के लिए जो बटनों का क्रम रहेगा उसको ध्यान में रखेंगे कि सबसे पहले आपको क्लियर बटन दबाना होगा। क्लियर, फिर बैलेट, फिर क्लोज, फिर रिजल्ट, फिर क्लियर और स्विच ऑफ सीयू और सील करना है। तो इस नमूने का मतदान है उस सभी को आपको ध्यान में रखना है। सी सी यानी सबसे पहले क्लियर, फिर बैलेट, फिर क्लोज, फिर रिजल्ट, फिर क्लियर, स्विच ऑफ करना है सीयू का और फिर सील करना है। तो इसके बारे में हम आपको बात बता देते हैं कि सबसे पहले जो आपको करना है, मॉक पोल में भाग लेने वाले जो सदस्य है, मत अभ्यर्थी के जो मतदान अभिकर्ता है या मतदान दल को वोट डालने वाले के लिए है, जिला परिषद सदस्य के लिए पीली, पंचायत समिति सदस्य के लिए नीली मतदान पर्ची जारी की जाएगी। तो इस बात का ध्यान रखें कि कौन सी पर्ची किसके लिए है। जिला परिषद के जो सदस्य है उनके लिए पीली और पंचायत समिति के लिए नीली पर्ची जारी की जाती है। पीठासीन अधिकारी द्वारा दोनों पर्चियों को क्रम से अलग अलग संग्रहित किया जाए। तत्पश्चात मॉक पोल वोटर को वोट डालने की अनुमति दी जाए। मतदाता को एक वोट जिला परिषद के लिए, एक वोट पंचायत समिति के सदस्य के लिए डालना होगा। आगे कंट्रोल यूनिट यानी सीयू कंट्रोल यूनिट के बैलेट सेक्शन पर बैलेट बटन दबाएं। बैलेट बटन दबाने पर डिस्प्ले सेक्शन पर लाल रंग की बीजी लैंप जलेगा। इसके साथ ही बीयू पर हरी बत्ती जलेगी। तो mock poll mock poll voter द्वारा अपनी पसंद के उम्मीदवारों को वोट करने के लिए कहें तथा मॉक पोल वोटर द्वारा किस किस अभ्यर्थी को मत डाला गया है उसे अलग अलग कागज पर या जिला परिषद सदस्य या पंचायत समिति सदस्य के लिए परिशिष्ट 19 के अनुसार तैयार करें। मतदान पूरा होने के बाद बीयू में रेडी हरी बत्ती और बीयू के उम्मीदवार के लैंप में लाल बत्ती और बीप साउंड एक साथ बंद हो जाएगी। मशीन अब अगला वोट प्राप्त करने के लिए तैयार है। कुछ सेकंड के बाद सीयू की बिजी लाल बत्ती भी बंद हो जाएगी। अब आगे जो मॉक पोल की प्रक्रिया है कि अन्य मॉक पोल वोटरों द्वारा मतदान के लिए पूर्ववर्ती में बताई गई प्रक्रिया को दोहराएँ। प्रत्येक उम्मीदवार के संबंध में इस प्रकार किए गए मॉक पोल का पूर्ण लेखा और परिशिष्ट परिशिष्ट 19 के अनुसार तैयार आपको करना है। मॉक पोल के अंत में आपको सीयू पर जो स्थित क्लोज बटन है वो क्लोज बटन आपको दबाना है। मॉक पोल के दौरान जो विशेष नोट है उस बात का ख्याल रखें कि समय की उपलब्धता के आधार पर मॉक पोल में अधिक और कम मतदाताओं की रिकॉर्डिंग की अनुमति देने में कोई आपत्ति नहीं है। यह भी आवश्यक नहीं है कि प्रत्येक उम्मीदवार के लिए दर्ज वोटों की संख्या समान हो। नोटा सहित प्रत्येक उम्मीदवार के लिए न्यूनतम एक एक मत से मॉक पोल किया जाना अनिवार्य है। दोनों चुनावों के लिए सीयू पर प्रदर्शित मॉक पोल परिणाम तथा परिशिष्ट 19 के अनुसार अलग अलग तैयार किए गए लेखे से मिलान कर परिणाम के सही होने की पुष्टि करें तथा अभ्यर्थी और मतदान अभिकर्ताओं परिणाम प्रदर्शित कर संतुष्ट करें। अब मॉक पोल के दौरान दर्ज किए गए वोटों को खाते को साफ यानी क्लियर करने के लिए क्लियर बटन दबाएँ। कहने का अर्थ यह है कि मॉक पोल जब समाप्त हो क्लियर बटन उस समय जरूर दबाएँ ताकि वोटों की संख्या है वो क्लियर हो जाए। अब जो इस बटन के दबाने से मशीन में जो संग्रहित कुल मतदाताओं की संख्या प्रत्येक मत के लिए प्रत्येक के लिए उम्मीदवारों को मिले वोटों की संख्या को जीरो कर देता है। क्लियर बटन दबाने के पश्चात डिस्प्ले सेक्शन पर एंड प्रदर्शित होने के बाद कंट्रोल यूनिट को बंद कर दें। और विशेष चेतावनी दी गई है कि परिणाम अनुभाग को सील करने से पहले सीयू को स्विच ऑफ करना नहीं भूलें। स्पेशल नोट भी दिया गया है कि मॉक पोल वोटों को क्लियर करना नहीं भूलें, इस बात का विशेष ख्याल रखें। मॉक पोल जो प्रमाण पत्र है वो इस तरह का रहेगा। जिला परिषद पंचायत समिति सदस्य चुनाव 2021 में मॉक पोल में भाग लेने वाले सदस्यों का नाम, मॉक पोल वोटर की पर्ची क्रमांक, मतदान किए गए अभ्यर्थियों की क्रम संख्या जिसको वोट दिया गया है, जिला परिषद सदस्य और सरपंच के लिए मतदान किए गए अभ्यर्थियों की कम संख्या जिसको वोट दिया गया है और उसके हस्ताक्षर और पीठासीन अधिकारी के हस्ताक्षर यहाँ होंगे। इसी प्रकार मॉक पोल प्रमाण पत्र जिला परिषद पंचायत समिति सदस्य के लिए प्रयुक्त दोनों मशीन हेतु अलग अलग तैयार करना है। पंचायत समिति चुनाव 2021 में परिणाम खंड के आंतरिक कंपार्टमेंट को पिंक पेपर सील द्वारा सील करना है। पिंक पेपर सील द्वारा जो खंड को सील करना है वो इस तरह का रहेगा। जो परिणाम खंड है वो इस तरह से यहाँ आपको पिंक पेपर सील डालनी है। दो गत्ते भी दिए जाएँगे जो इसको टाइट करने के लिए रहेंगे।
इसी तरह परिणाम खंड के आंतरिक कंपार्टमेंट को सील द्वारा जो सील करेंगे, पहला कंपार्टमेंट बंद होगा, उसके बाद दूसरा बंद होगा। पिंक पेपर सील से रिजल्ट सेक्शन के आंतरिक कंपार्टमेंट को सील करना है और रिजल्ट सेक्शन को बाहरी आवरण को भी बंद करना है इस तरह से। ये आप इसको अच्छी तरह से देख लें कि इस अनुभाग को सील करने के लिए रिजल्ट सेक्शन के बाहरी ढक्कन को दबाकर बंद करें। बाहरी आवरण को दबाने के बाद रिजल्ट कवर पर बाहरी आवरण के बाईं ओर दिए गए दोनों छिद्रों के माध्यम से धागा निकालकर एड्रेस टैग पीठासीन अधिकारी की मोहर के साथ सील किए जाने हैं। ये एड्रेस टैग यहाँ पे लगाने हैं। एक इसी के साथ आती है पिंक पेपर सील और एबीसीडी स्ट्रिप सील करने की जो प्रक्रिया है वो आप सभी जानते हैं कि नीचे से डालनी है। अब पिंक पेपर सील में एबीसीडी हिस्सों को चिपकाने के लिए समय चिपकने वाली एबीसीडी लंबी पे, पिंक पेपर पट्टी सील का उपयोग आपको करना है और उसके उपयोग में क्रम संख्या के नीचे पीठासीन अधिकारी के पूरे हस्ताक्षर और इच्छुक जो उम्मीदवार या मतदान अभिकर्ताओं से हस्ताक्षर करवा लिए जाए। पिंक पेपर सील को जो फोल्ड करने की प्रक्रिया है वो स्टेप वन के अंतर्गत आपको ए भाग है वो ऊपर रखना है। आप इसको देख सकते हैं चित्र में, यहाँ पे ए ऊपर रखा गया है। उसके बाद स्टेप दो आता है तो बी को उलट देना है इसके ऊपर ही। इसी प्रकार जो सी भाग है वो घुमाकर नीचे की ओर आ जाएगा। ये देखिए, सी को वैक्स पेपर हटाकर परिणाम खंड के बाहरी दरवाजे से ऊपर निकल रहे पिंक पेपर सील के छोर को मोड़कर, यानी ये इसको मोड़कर सी भाग को चिपका दें। और सी भाग को चिपकाने के बाद अब आती है स्टेप फोर की बात। तो अब जो स्ट्रिप सील को कंट्रोल सील के बाईं ओर सावधानी पूर्वक क्लोज बटन के ऊपरी प्लास्टिक रबड़ कैप के नीचे से लेते हुए स्ट्रिप को दूसरे सिरे से कंट्रोल यूनिट के दाहिनी ओर घुमाकर ऊपर लाएं। तो साथियों ये थी मॉक पोल की प्रक्रिया। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। पास में आने वाले घंटी के बटन को जरूर दबाएं एजुकेशन संबंधी न्यूज़ तुरंत पाने के लिए।